वेल्कम टू आर्डी जेपेएस वर्च्वल क्लास आज क्लास थर्ड के बच्चों को मैं एक एल्फबेट से एक टॉटाइज ड्रॉ करवाना सिखा रहा हूं तो आप गर में प्रैक्टिस करिए सबसे पहले आप इसके लिए एक स्मॉल ए लिखेंगे जैसे आपने सिखा है ए लिखना वैसे ही से मैं ए लिखूंगा ठीक है यहाँ मैंने एक ए लिख दिया है इसके बाद इस लाइन को आप इस तरह से ड्रॉ कर देंगे उसके बाद यहाँ से आप एक बड़ा सा ग्लोब टाइब में ड्रॉ कर देंगे ठीक है और उसके बाद यहाँ पर भी आप इस पार्ट से ध्यान रखना इस पार्ट से यहाँ ऐसे जॉइन कर देंगे इस लाइन को भी आप यहाँ ज्रैंट कर देंगे इसके बाद यहाँ इसके टॉटर इसकी लैग बनाना नहीं है ठीक है फुड़ा कार्टनिश टैल में बनाएंगे बच्चों के लिए और नहीं और कार्टनिश टैल में सखाँगा मैं और यहाँ पर एक इसकी टैल में बना सकते हैं ठीक है इसके बाद यहाँ पर खुड़ा जो का शेल है यहाँ पर एक डिजाइन सा होता है नहीं यहां पर आप अलग से लाइन ड्रॉ कर देंगे इस तरीके से और इस लाइन को ऐसे ड्रॉ कर देंगे आई के लिए एक सरकल और अंदर भी एक स्मॉल सरकल और उसे डार कर देंगे एक फेस बना देंगे बड़ा स्माइल सा इस तरीक से ठीक है तो यह द्रॉएंग हमारी कंप्लेट हो चुकी है अब बात आती है कलरिंग की तो कलर में लाइट ग्रीन कलर ले रहा हूं है पेस पर करेंगे यहां मैं लाइट ग्रीन कलर कर रहा हूं पेस के अब भी घर पर ब्रैक्स करिए गई से दिखके और बनाने कुछ करिएगा अब नैक में भी ग्रीन कलर ठीक है लेग में ग्रीन कलर इस वारे लेग में भी ग्रीन कलर लाइट ग्रीन कर रहा हूं मैं ठीक है लाइट ग्रीन कलर करने आपको और इसमें भी टेल में ठीक है तो यह हमने ग्रीन कलर कर दिया है उसके बाद मैं ब्राउन कलर लूँगा ब्राउन कलर मैं इसके शेल में कर दूँगा ठीक है करके मैं इसलिए कर रहा हूं ताकि बच्चों को अच्छे से दिखाई दे सके कैसे उन्हें ड्रॉ करना है एक एक फीजम के अच्छे से दिख जाए और इसलिए मैंने थिक कलर से इसके ड्रॉइंग करिए लिएक आप फैंसिल से ट्राइ करना ताकि हम्हें गलत हो तो आप ए रेज कर सब tinc को ईसके बाद उसे बाद में ca किसी थिक मोटे कलर से थीक है ब्लेक कलर से आप इसमें बाद में की आउटलान कर देना अब भी आप इसमें कैु पैंसल ठीक है उसके बाद मैं दुबारा ले रहा हूं और मैं इस पाँआ को भी ऊपटे करने के tavo कि बचाँ हमचों आप देख एक इसको पूरा कंप्लीट कर दिया है गर मैं आप ठीज करिएगा इसे तरीके से ट्रा करने की और प्रैक्टिस करेंगाता यह जादा Peny कर से कि अ